हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। होली आ गई है तो सबसे पहले आपको एडवांस में होली की बहुत सारी शुभकामनाएं। और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आ गई हूँ मावा और बेसन की गुजिया। सभी ट्रिक्स और सभी टिप्स शेयर करूँगी कि आपकी गुजिया परफेक्ट कैसे बने। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। तो गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है मैदा। आपको जितना चाहिए आप उतना मैदा ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम के करीब मैदा ले लिया है। अच्छे से इसको छान लेंगे, छानने के बाद ही इसका इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने लिया है मोयन के लिए घी। तो घी आप इस्तेमाल करें, बिल्कुल पिघला हुआ घी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा पिघला हुआ और थोड़े से इस तरीके से खड़े चंक्स वाले घी होने चाहिए। तो बस घी से आप बनाएंगे तो गुजिया का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो मोयन के लिए हमने यहाँ पे घी डाल दिया है और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। घी हमारा परफेक्ट है या नहीं है ये कैसे पता चलेगा, देखते जाइए आगे मैं आपको सारी टिप्स बताऊंगी। तो ये देखिए अच्छी तरीके से हमने यहाँ पे मोयन को कर लिया है बिल्कुल मिक्स। मोयन को अच्छी तरीके से दोनों हाथों से रगड़ते हुए फिर हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। लेकिन मेरी तरह गलती मत करिएगा, किसी बड़े बर्तन का इस्तेमाल करिएगा। तो चलिए इसको मैंने एक बड़े बर्तन में निकाल ले रही हूँ ताकि हमारी मोयन अच्छी तरीके से लग पाए। तो ये लीजिए बढ़िया से अच्छी तरीके से दोनों हाथों से रगड़ते हुए हमें यहाँ पे मोयन लगा लेना है पूरे मैदे में, ताकि अच्छी तरीके से घी हमारा पूरे मैदे में मिक्स हो जाए। ये देखिए अच्छी तरीके से घी हमारा मिक्स हो गया है। इसका लड्डू बना के देख लिए, अगर बन रहा है तो समझ लीजिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो मोयन हमारा यहाँ पे लग के हो गया तैयार। अब हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है और हमें मैदे को अच्छी तरीके से गूंद लेना है। गूंदने के लिए पानी का जो इस्तेमाल करेंगे वो हल्का सा गुनगुना पानी का इस्तेमाल करिएगा। आप देखेंगे कि आपकी गुजिया बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगी। तो बस अच्छी तरीके से गर्म पानी डालते हुए, यानी कि थोड़ा सा गुनगुना पानी डालते हुए यहाँ पे हमें डो लगा लेना है। और गुजिया का डो हमें रोटी की तरह नहीं लगाना है, पूरी की तरह सख्त डो लगा के तैयार करना है गुजिया के लिए। तो ये लीजिए आटा हमारा लगकर तैयार है और आप देख के मालूम चल रहा होगा कि हमने आटा कितना सख्त लगाया है। तो आटे को एक किसी बर्तन में रख देंगे और रखने के बाद इसे हमें गीले कपड़े से ढक देना है ताकि आटे में हमारे मॉइस्चर बना रहे और ज़्यादा टाइट ना हो, ज़्यादा हार्ड ना पड़े। अब यहाँ फिलिंग के लिए सबसे पहले ना हमें मावे को थोड़ा सा भून लेना है। तो यहाँ पे मैंने मावा लिया है मार्केट से ख़रीद करके। अगर आप चाहें तो आप दूध से भी दूध को जला करके मावा बना सकते हैं। तो ये मार्केट का मावा है, इसलिए इसे थोड़ा सा भूनना ज़रूरी है, जिससे आपके गुजिए में अच्छी सी टेस्ट आता है, अच्छा सा खुशबू आता है। और अगर आप गुजिए को ज़्यादा टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो स्टोर भी कर सकते हैं।
तो ये देखिए, हमने मावे को अच्छी तरीके से एक बार भून लिया है, जिसमें अच्छे से खुशबू आने लगेगी और इसमें थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा, थोड़ा सा गुलाबी होने लगेगा, उस स्टेज तक हमें इसको भूनना है। तो ये लीजिए, मावा हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। मावे का कलर आप देख रहे होंगे थोड़ा सा चेंज हो गया है, तो इसको हमने यहाँ पे एक बर्तन में पलट लिया है जल्दी से, ताकि ये नीचे से जले नहीं। तो ये लीजिए, मावे को थोड़ा सा हम फैला देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और जो भी आगे की हम प्रोसेस करेंगे वो सारी चीज़ें ठंडी करके ही करेंगे। तो मावा हमने रख दिया है ठंडा होने के लिए। यहाँ पैन में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन। ये तीन से चार बड़े चम्मच के करीब बेसन है। मैं पूरे बेसन का इस्तेमाल नहीं करूँगी, लेकिन मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा भून रही हूँ यहाँ पे। बेसन की गुजिया बनाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा बेसन नहीं इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे मावा और बेसन से हम गुजिया बनाएंगे। एक परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे ताकि हमारी गुजिया का टेस्ट बिल्कुल से अच्छा और यूनिक आए। तो बस थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे, थोड़ा सा गुलाबी करके इसको भी भून लेना है। और आप इसका कलर देख रहे होंगे, बेसन का कलर थोड़ा सा हो गया है चेंज। बस इसको हमें निकाल लेना है और किसी बर्तन में फटाफट से पलट देना है ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए और ये ज़्यादा जले नहीं। उसके बाद थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को भी हमें रोस्ट कर लेना है। एक चम्मच घी डालेंगे और जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स है वो सारे ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके डाल लें और इनको अच्छे से भून लें। तो मेरे पास जो भी यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स थे मैंने सबको डाल लिया है और इसको दो मिनट हमने लो फ्लेम पर इस तरीके से भून लिया है। तो बस इसको भी हम निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हमें इसे जो हमने मावा भून के रखा है उस मावे में मिला देना है। तो बस इसको मावे में डाल देंगे और इसको भी थोड़ी देर के लिए हमें ठंडे होने के लिए छोड़ देना है। गर्मा गर्म में कोई भी प्रोसेस नहीं करना है, जो भी हम करेंगे सब ठंडा होने के बाद ही करेंगे। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ नारियल का बुरादा और साथ में इलायची का पाउडर। इलायची पाउडर को अगर आपके पास है तो पाउडर डाल दीजिए, नहीं पाउडर है तो इलायची को थोड़ी सी शक्कर के साथ पीस लीजिए, फिर उसका पाउडर इस्तेमाल करिए। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हाथ से मिला देंगे। इन सभी चीज़ों को मिलाने के बाद अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पिसी हुई चीनी। तो स्वाद अनुसार बोल सकते हैं चीनी, तो स्वाद अनुसार चीनी डाल देंगे। और जो हमने बेसन भून के रखा था उसमें से दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पे बेसन डाल दिया है। अगर आप सूजी की गुजिया बनाते हैं, आपको पसंद है, तो अगर आप ट्राई करना चाहते हैं एक और नया टेस्ट, तो आप इस तरीके से दो चम्मच बेसन भून करके ज़रूर डालिएगा मावे की गुजिया में, बहुत अच्छा, बहुत अलग टेस्ट आता है। तो ये लीजिए, सारी स्टफिंग हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। इसको हम रख देंगे साइड में।
और यहाँ पे अब जो हमने आटा लगा के रखा था, इसकी हम छोटी-छोटी सी बॉल्स तैयार कर लेंगे, छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना लेंगे ताकि हम अपनी गुजिया के लिए पूड़ियाँ बेल सकें। तो बस इस तरीके से छोटे-छोटे से बॉल्स हमें बना करके तैयार कर लेने हैं। और जिस तरीके से हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं ना, उस तरीके से ही लोई आप ले सकते हैं, इसमें कोई ऐसी ट्रिक लगाने जैसी बात नहीं है। तो बस एक नींबू के साइज़ की लोई हमने ले ली है, उसका एक हमने पेड़ा तैयार कर लिया है और इसको हम बेलेंगे। हाँ, इसके बेलने में ज़रूर सी ट्रिक्स का ध्यान रखना है, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। देखिए, जब भी गुजिया के लिए हम पूरियाँ बेलें तो उसमें आप सूखा आटा मत लगाइए। जो आप सूखा आटा डस्ट करके आप पूरियाँ बेलते हैं ना, सूखा आटा डस्ट ना करिए। उससे क्या होता है कि आपके गुजिया फटने का डर रहता है। सूखा आटा जब आप लगाते हैं तो उसके साथ ही साथ आपके ऑयल भी ख़राब हो जाते हैं। जब गुजिया हम फ्राई करते हैं तो तेल में काफ़ी ज़्यादा आटा गिर जाता है, जिससे हमारा तेल भी ख़राब हो जाता है। तो थोड़ा सा ऑयल लगा करके हम पूड़ी को बेल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने गुजिया का सांचा लिया है, चारों तरफ हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे। उसके बाद अपनी पूरी को रखेंगे सांचे के ऊपर और इसमें हम डालेंगे अपनी फिलिंग। तो बस जिसमें जितना स्पेस है उतना हम इसमें फिलिंग डाल देंगे और फिलिंग डालने के बाद चारों तरफ से हमें इसमें थोड़ा सा पानी लगा देना है। पानी लगाने के बाद इसको हमें बंद कर देना है और एक बार इसे दबा के एक्स्ट्रा पार्ट को, एक्स्ट्रा आटे को निकाल देना है। तो बस एक्स्ट्रा आटे को निकाल देंगे और अच्छी सी फिनिशिंग दे देंगे। ये देखिए, लीजिए, हमारी एक गुजिया बनकर हो गई है बिल्कुल परफेक्टली तैयार। तो गुजिया बनाने में यही कुछ टिप्स को ध्यान रखना है, इसको फॉलो करेंगे तो आपकी गुजिया बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। गुजिया को फ्राई करने में कौन सी ट्रिक लगानी है और कौन सी चीज़ों को ध्यान में रखना है वो हम आगे देखेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे सभी गुजिया को हमने इस तरीके से बना के तैयार कर लिया है। एक बैच हमारी तैयार हो गई है। तो चलिए पहले हम इनको फटाफट से फ्राई कर लेते हैं।
गुजिया को फ्राई करने के लिए यहाँ पे हमने ऑयल रख दिया है गरम होने के लिए। ज़्यादा गरम नहीं करना है, गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है और एक एक गुजिया को हमें तेल में डालते जाना है। तो बस इस तरीके से देखिए, जब मैं गुजिया डाल रही हूँ तो तेल में बबल्स ज़्यादा नहीं बन रहे हैं, बहुत लो गरम तेल है और सभी गुजिया को यहाँ पे हमने डाल दिया है तेल में। तो बस गैस की फ्लेम लो ही रखिएगा। आपको ये गुजिया का एक बैच फ्राई करने में तीन से चार मिनट लग सकते हैं, लेकिन जब आपकी गुजिया बनकर तैयार होगी ना तो आप महसूस करेंगे, आप देखेंगे कि आपकी गुजिया हर बार से बिल्कुल अलग बनकर तैयार हुई है। तो ये देखिए, थोड़ा थोड़ा सा जब ऐसे गुजिया हमारी पकने लग जाए तो बीच से इनको हम चला देंगे ताकि ये नीचे तले में चिपके नहीं या फटे नहीं। और उसके बाद हम इसे एक एक करके ऐसे पलट देंगे।
ये आप देख पा रहे होंगे कि हम पलट रहे हैं तब भी इसमें गुजिया में बहुत ज़्यादा कलर या बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं दिख रहा है। बिल्कुल इसी तरीके से पलटते हुए हमें इसे दो से तीन मिनट तक पका लेना है। और लास्ट में जब हम इसे बाहर निकालने वाले हों तो तीस सेकंड के लिए गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है, जिसमें एक हल्का सा कलर आ जाएगा और पूरी गुजिया इक्वल एक कलर में होगी, इसमें कोई बबल्स वगैरह नहीं होंगे। तो ये देखिए गुजिया हमारी बनकर हो गई है तैयार। एक बैच हमारा फ्राई हो गया है और आप देखकर बताइए ना इसमें कोई बबल्स है, ना कहीं से क्रैक हुई है, ना कहीं से फटी हैं। बिल्कुल होटल जैसे रेस्टोरेंट या होटल में बाहर से हम गुजिया ले आते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके की गुजिया बनकर तैयार हुई हैं और ऑयल भी हमारा बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है। ये देखिए और गुजिया हमारी देखिए बिल्कुल एक जैसी, बिल्कुल सुंदर सुंदर सी गुजिया हमारी बनकर तैयार हो गई हैं, क्रिस्पी, खस्ता और मज़ेदार। तो इस होली के त्यौहार पर बिल्कुल इसी तरीके से गुजिया बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। और आपको अगर गुजिया बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या आप हमसे कुछ और चीज़ें जानना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। तो आप भी गुजिया बनाकर एंजॉय करिए और मैं आपको मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। और ये सीरीज़ शुरू हो गई है हमारी होली स्पेशल, तो होली के लिए हम और सारी रेसिपी लेकर आपके लिए आ ही रहे हैं। वेट कीजिए और अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching.